हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल JDS LawGuruji में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एडवोकेट्स के पावर को लेके। कई लोगों का सवाल आता है, सर एडवोकेट्स के पास क्या पावर होते हैं और वो कैसे यूज़ करते हैं? तो मैं उन सभी नए वकीलों को या एलएलबी के स्टूडेंट्स को बताना चाहता हूं कि एडवोकेट्स के पास क्या पावर होते हैं। दोस्तों, एक advocate के पास मुख्यतः पांच पावर होते हैं जो कि advocate एक्ट 1961 में साफ-साफ मेंशन किए गए हैं, जिसमें सबसे पहला आता है कि भारत के किसी भी हिस्से में प्रैक्टिस करने का अधिकार। जी हाँ दोस्तों, यदि वो बार काउंसिल में इनरोल हो चुका है बीसीआई में, तो वो भारत के किसी भी हिस्से में जाके प्रैक्टिस कर सकता है। यदि वैसे केस के लिए जाना चाहता है तो आराम से जा सकता है। यदि परमानेंटली ही उसको वहाँ प्रैक्टिस करनी है तो बार को सूचना दे के वहाँ की मेंबरशिप ले लेगा और वो आसानी से प्रैक्टिस कर सकता है। दूसरा जो पॉइंट है वो है गिरफ्तारी में छूट। जी हाँ दोस्तों, वकीलों को कोर्ट में आते वक्त या कोर्ट से जाते वक्त या कोर्ट के दौरान, प्रोसीडिंग के दौरान उनको गिरफ्तार करने का अधिकार नहीं है। यह है केवल सिविल मामले की मैं बात कर रहा हूँ। क्रिमिनल में तो उसको किया जा सकता है, लेकिन सिविल मामले में उसको इन तीन कंडीशन में कभी भी गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है। एवं उसको गिरफ्तार करने के लिए भी कोर्ट का परमिशन लेना पड़ता है, कोर्ट से उसकी इजाज़त लेनी पड़ती है। तो दोस्तों, तीसरा जो इसका पॉइंट है वो है अपराधी से मिलने का अधिकार। जी हाँ दोस्तों, advocate एक्ट 1961 में साफ-साफ लिखा हुआ है कि एडवोकेट्स को जेल के अंदर अपराधी से मिलने का अधिकार होता है। चूँकि अमूमन देखते हैं हम दोस्तों, जेल के अंदर मंगलवार और गुरुवार को ही सिर्फ अपराधी से मिला जा सकता है, परंतु ऐसा नहीं है। advocate जब चाहे और जितनी बार चाहे अपराधी से मिल सकता है। इसके साथ ही दोस्तों, अपराधी के पास भी यह अधिकार होता है कि वो अपने मन चाहे वकीलों से मिल सकता है या उनको नियुक्त कर सकता है या उनसे बात कर सकता है। ये जो है सीआरपीसी की धारा 41 डी में साफ-साफ लिखा हुआ है। दोस्तों, चौथा पॉइंट है कि वकील अपने क्लाइंट से किए हुए किसी भी बात को गुप्त रख सकता है। जी हाँ दोस्तों, उस पर कोई भी प्रेशर किसी भी विभाग या किसी भी अधिकारी द्वारा नहीं बनाया जा सकता कि जो अपराधी ने या जो एक्यूज्ड है उसने कोई बयान दिया है, उससे बात कही है तो उसको पब्लिकली जाहिर करे। ये उसके पास अधिकार है कि उसको गुप्त रख सकता है। पांचवा, उसके पास, वकील के पास ये पावर होता है right to pre audience. Means वकीलों को कभी भी कोर्ट के दौरान या कोर्ट से पहले सुना जाएगा। उस प्रोसीडिंग में भी वकीलों को पूरी तरीके से अपनी स्पष्ट रूप से बात रखने का अधिकार होता है। उसके बीच में कोई भी किसी भी प्रकार का कोई डिस्टर्बेंस नहीं किया जा सकता है। वकील अपनी बात स्पष्टता और सरलता के साथ न्यायालय के समक्ष रख सकता है। दोस्तों, मुख्यतः यही अधिकार थे advocate के पास, जो कि उनको कानून के ज्ञाता के रूप में दिया जाता है। तो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और इस चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.